Welcome to our channel friends, आप सभी का स्वागत है। जितने भी स्टूडेंट्स चैनल पे न्यू आए तो Subscribe जरूर कीजिए और बेल आइकन वाला बटन दबाइए ताकि आने वाले टाइम में जितने भी बैंकिंग के अपडेट्स है वो आप सभी को मिलते रहें। तो एस बी क्लरिकल 2021 के बारे में बात करने वाले हैं कि किस तरह से आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी निकल ना जाए कहीं, क्योंकि लास्ट ईयर की तरह जिस तरह 2020 में हुआ था बहुत सारे स्टूडेंट के साथ कि एस बी आई क्लरिकल का एग्जाम हो चाहे आई बी पी एस का एग्जाम हो, तो वो सारे एग्जामिनेशन कहीं ना कहीं उनके मिस हो गए थे, कहीं पे किसी के 1.2 मार्क्स से, किसी के 3 मार्क्स से, तो इस तरह से बहुत सारे स्टूडेंट के जो एग्जामिनेशन है प्रीलिम्स और मेंस मिस हो गए थे। तो वो कहीं ना कहीं आप लोगों की थोड़ी बहुत ऐसी गलतियां थी जिनकी वजह से आप लोगों का एग्जामिनेशन कहीं ना कहीं क्वालिफाई नहीं हो पाया था, चाहे उसमें कट ऑफ ज़्यादा चली जाए या वैकेंसी का हो, पर कहीं ना कहीं आप लोगों की प्रिपरेशन में भी थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा कि उसकी वजह से अपना जो है वो सिलेक्शन कहीं ना कहीं नो-, नहीं हो पाया। तो आप लोगों के लिए बेस्ट स्ट्रेटेजी बताने वाला हूँ कि यार अगर आप लोग चाहते हो कि हम पूरे डेडिकेटेड होके और एस बी क्लरिकल 2021 चाहते हैं तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए निकल ना जाए, क्योंकि 2021 के एग्जामिनेशन जो बैंक के एग्जामिनेशन है कहीं ना कहीं आप लोग मान के चलो कि ये जो ओल्डर पैटर्न है वो कहीं ना कहीं 2021 में लास्ट होने वाला है, क्योंकि, अ, सितंबर में आप लोगों को पता है कि सी ई टी आ रहा है, तो उसके बाद पता नहीं है उसका क्या शेड्यूल होगा, साल में एक बार एग्जाम होगा, दो बार एग्जाम होगा, उनके लिए कौन कौन से इंस्टीट्यूट हो गए, कहाँ पे एग्जामिनेशन होगा, किस टाइप का सिलेबस होगा, क्या एग्जाम का पैटर्न रहेगा, इन सभी चीज़ें जो है वो अभी कुछ भी पता नहीं है उसके बारे में। तो इससे अच्छा है कि इससे पहले जितने एग्जाम हो रहे हैं, आपका अभी छः एग्जाम बैंक के होने हैं, जो मेजर एग्जाम है 6 एग्जाम बैंक के होने वाले हैं। इसमें दो आपके आर आर बी के हैं, R R B P O, R R B clerical, दो आपके आई बी पी एस के, I B P S P O, I B P S clerical, दो आपके एस बी आई के, S B P O, S B clerical. तो 6 एग्जामिनेशन बैंक के होने वाले हैं इस साल। तो इन एग्जामिनेशन को किस तरह से टारगेट करें, अगर आप लोग एस बी क्लरिकल 2021 को टारगेट करोगे तो ये छः के छः एग्जाम आप लोग ईजिली क्रैक कर सकते हो एक ही प्रिपरेशन में। पर प्रिपरेशन ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें जीरो टू हीरो आप लोगों को करना है, यानी एकदम बेसिक से लेके हाई लेवल तक चीज़ें आप लोगों को आएगी तभी आप लोग क्वालिफाई कर पाओगे। और छः अपॉर्चुनिटी सिर्फ एक प्रिपरेशन से आप लोगों की हो जाएगी, ये भी कितनी बड़ी बात है आप लोगों के लिए। तो आप लोग देखिए कि जो छोटी छोटी गलती है वो इस बार न दोहराई जाए और इस बार कहीं ना कहीं सिलेक्शन जो है वो ले लिया जाए, क्योंकि आगे आप लोगों को पता है कि सी ई टी का पैटर्न क्या रहने वाला है, कुछ भी इसके बारे में अभी पता नहीं है। तो ओल्ड पैटर्न पे एग्जामिनेशन हो रहे हैं, जो न्यू स्टूडेंट है उनको भी मैं बता देना चाहता हूँ और जो ओल्ड स्टूडेंट है उनको भी बता देना चाहता हूँ कि अगर आप लोग यार प्रिपरेशन करना चाहते हो डेडिकेशन के साथ प्रिपरेशन करो। अब सबसे बड़ा डाउट आता है कि सर इंग्लिश के लिए क्या किया जाए, इंग्लिश बहुत वीक है, कहीं ना कहीं एस बी क्लरिकल में सेक्शनल कट ऑफ तो नहीं होता। जो न्यू स्टूडेंट है उनको बता देना चाहता हूँ कि एस बी क्लरिकल में सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता। इंग्लिश में अगर आप जीरो मार्क्स लेके आओगे तो भी आप लोग क्वालिफाई हो जाओगे आगे, पर इसका ये मतलब नहीं कि आप लोग इंग्लिश पढ़े ही ना, क्योंकि इंग्लिश अगर आप लोग पढ़ोगे तो कहीं ना कहीं अगर आप लोगों के 10 मार्क्स भी इंग्लिश में आते हैं बात को ध्यान से सुनना, अगर प्रीलिम्स के अंदर 10 मार्क्स भी आपके इंग्लिश के अंदर आते हैं तो आप बहुत सारे लोगों से आगे हो जाओगे। यानी हो सकता है कि कट ऑफ 75 चली जाए, हो सकता है कट ऑफ 72 चली जाए, 69 चली जाए, 68 चली जाए। जिस भी स्टेट से आप अप्लाई कर रहे हो उसकी कट ऑफ अनप्रेडिक्टेबल है। यानी जब एग्जामिनेशन होगा, कितनी वैकेंसीज है, कितने कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं, उसके बाद एग्जाम का लेवल क्या है और उसके बाद आप लोगों की कट ऑफ बनती है। तो अभी से कुछ नहीं कहा जा सकता। पर अगर आप लोग सोचिए कि 75 अगर कट ऑफ चली जाती है तो मैथ्स और रीजनिंग तो पैंतीस पैंतीस सत्तर ही क्वेश्चन आते हैं वहाँ पे, तो ये 5 मार्क्स हम कहाँ से गेन करेंगे? फिर वही चीज़ हो जाएगी फिर से लास्ट ईयर वाले की एग्जामिनेशन में इंग्लिश हमने नहीं की, इंग्लिश हमारी वीक थी, तो इंग्लिश के 10 मार्क्स कम से कम लेके आने पड़ेंगे 35 मार्क्स में से। सॉरी 30 मार्क्स का होता है इंग्लिश, तो उसमें से कम से कम आप लोगों को 10 मार्क्स लेके आने होंगे। अभी ये 10 मार्क्स आएंगे कैसे इंग्लिश के अंदर, वो भी सुन लीजिए। अब इंग्लिश में आप लोगों को ग्रामर पढ़ने की या वोकेब रटने की ये ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। जिनकी कट ऑफ से नहीं पास हो रही वो सिर्फ सिर्फ यही काम करे, आर सी रीडिंग कंपेरिजन, यानी जितनी ज़्यादा आप लोगों की रीडिंग होगी उतना ज़्यादा आप लोग एग्जाम के अंदर स्कोर कर पाओगे। रीडिंग का मतलब ये नहीं है, मान लीजिए आप जैसे द हिंदू है या कोई भी एडिटोरियल आप लोग पढ़ रहे हो, ज़रूरी नहीं है द हिंदू को ही पढ़ो आप लोग, कोई भी ईजिली जो आप लोगों के समझ में आ रहा है या कोई स्टोरीज वगैरह जिस टाइप के न्यूज़पेपर में, तो वो सारी चीज़ें एडिटोरियल आप लोग द हिंदू का पढ़ोगे, वहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी लैंग्वेज थोड़ी सी ज़्यादा मॉडरेट दिखाई जाती है, पर एग्जाम में वैसी नहीं आती, प्रीलिम्स एग्जाम में बहुत ईजी आती है। तो आप लोग कोई भी इससे नीचे लेवल का जो भी आप लोगों को न्यूज़पेपर मिले उससे आप लोग अपनी प्रिपरेशन कीजिए। और आप लोगों को देखना है कि जो एडिटोरियल सेक्शन है सिर्फ उसको पढ़ना है, आप लोगों को लाइन बाय लाइन पढ़ना है और उसको अच्छे से समझना है कि इसके अंदर ये बोलना क्या चाह रहा है, यानी पूरे सेंटेंस के अंदर वो बोलना क्या चाह रहा है, सिर्फ इतनी चीज़ है। क्या सेंटेंस नेगेटिव में जा रहा है, क्या पॉजिटिव में ले रहा है, वो क्या चीज़ें कर रहा है, वो सिर्फ इतना ही आप लोगों को समझना है। यानी मोटा मोटा अगर आप लोग समझ पाओगे तो भी आप लोग क्वालिफाई कर पाओगे एग्जामिनेशन। तो ये सबसे बड़ा यही है कि स्टूडेंट चाहते हैं कि हमारी इंग्लिश कैसे इंप्रूव होगी, तो यही एक ईजी आप लोगों को बता रहा हूँ, ईजी भी है, सबसे ईजी भी है, कोई भी आप लोगों को कुछ भी नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ डेली बेस पे रीडिंग करनी है। पर रीडिंग आप लोगों को डेली बेस पे करनी है, रीडिंग डेली बेस पे करोगे तभी कुछ ना कुछ फ़ायदा होगा। ये नहीं है कि आप लोग 2 दिन कर रहे हो उसके बाद नहीं कर रहे, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो रीडिंग अगर आप डेली बेस पे S B I clerical prelims exam तक करोगे 90 या 95 दिन, तो आप लोग डेफिनेटली एग्जाम के अंदर स्कोर करके आओगे। और सिर्फ आप लोग को आधा घंटा या 1 घंटा इंग्लिश इंग्लिश को देना है और उसमें आप लोगों को रीडिंग करनी है और कुछ नहीं करना इससे ज़्यादा, और उस रीडिंग से आप लोगों के मार्क्स इंप्रूव होंगे। इसके बाद आप लोगों को बता देना चाहता हूँ दूसरी जो चीज़ आती है मैथ्स और रीजनिंग। मैथ्स और रीजनिंग ऑल अबाउट प्रैक्टिस भी है, पूरी की पूरी आप लोगों की प्रैक्टिस। पहले आप लोग उनके बेसिक कंसेप्ट क्लियर कर लीजिए, जैसे आप लोगों के बेसिक कंसेप्ट क्लियर होते हैं फिर आप लोग प्रैक्टिस पे लग जाइए। चाहे आप ऑनलाइन प्रैक्टिस कीजिए, चाहे बुक से प्रैक्टिस कीजिए, पर ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि यार आप ऑनलाइन प्रैक्टिस करो, मॉक टेस्ट से प्रैक्टिस करो, क्योंकि वहाँ पे अपडेटेड क्वेश्चन मिलते हैं, न्यू पैटर्न के क्वेश्चन मिलते हैं, जो एग्जाम लेवल क्वेश्चन है। बुक्स आज से 4-5 साल पहले की प्रिंट है, उसमें क्वेश्चन ही वो है और आज क्वेश्चन का ट्रेंड अलग है। तो आप लोग ऑनलाइन जितने ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आप लोगों का बेनिफिट होने वाला है। टेस्ट भी मैं आगे लोगों आप लोगों को बताऊंगा आगे कौन सा आपको करना है।
तो वीडियो में बने रहिए। और उसके बाद आता है जीए सेक्शन। जीए सेक्शन की अगर बात की जाए तो जीए देखिए सबसे बड़ी दिक्कत यही आती है, लास्ट ईयर भी यही दिक्कत थी कि सर जीए पढ़े कहाँ से, आ कहाँ से रहा एसबीआई में। तो एसबीआई में जीए लास्ट सिक्स मंथ का जीए आता है। अब बहुत सारे लोग आप लोगों को बोल रहे होंगे कि लास्ट एग्जाम में जैसे आरआरबी क्लरिकल का भी एग्जाम हुआ था मेंस का, तो उसमें जीए मार्च से लिया गया था, यानी कम से कम दस महीने पुराना जीए था, दस महीने पुराना जीके आप लोगों से पूछा गया था। पर वो चीज़ें और थी यार, लास्ट ईयर कोविड नाइन्टीन की वजह से सारी चीज़ें उल्ट पुल्ट थी, यानी एग्जामिनेशन जो अक्टूबर में होना था वो जाके कहीं फरवरी में हुआ, तो उस वजह से भी क्वेश्चन इस तरह से आप लोगों को देखने को मिले, क्योंकि एग्जामिनेशन बहुत ज़्यादा डिले चले गए थे। पर इस साल ऐसा नहीं होने वाला। अगर एसबी क्लरिकल की बात की जाए, लास्ट सिक्स मंथ का जीए, जनवरी से अगर आप लोग जीए पढ़ोगे तो आप लोग का जब एग्जामिनेशन जुलाई में हो रहा है मेंस का, जुलाई तक आप लोगों की डेट एक्सपेक्टेड है, तो जुलाई तक अगर आप लोग करोगे तो लास्ट सिक्स मंथ आप लोगों के कंप्लीट होते हैं, और इससे बाहर क्वेश्चन आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। करंट अफेयर्स की बात कर रहा हूँ मैं, और करंट अफेयर के यहाँ पे क्वेश्चन पचास में से कम से कम तीस क्वेश्चन करंट अफेयर के आएंगे, तीस से ज़्यादा ही आप लोगों को मिलेंगे यहाँ पे। कुछ आप लोगों को स्टैटिक मिलेगा, कुछ बैंकिंग के क्वेश्चंस मिलेंगे, तो मान के चलो कि थर्टी प्लस क्वेश्चन तो आप लोगों के करंट अफेयर्स के आएंगे, और अच्छे से करंट अफेयर प्रिपेयर करोगे तो ये थर्टी मार्क्स आपके कहीं नहीं जाने वाले। और बैंकिंग और स्टैटिक भी आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करोगे तो आप लोगों के चालीस या पैंतालीस नंबर जीए के अंदर ईजिली आ जाएंगे, अगर आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करोगे। फिर से मैं बता रहा हूँ, तो ये आप लोगों का पूरा शेड्यूल होना चाहिए। जीके को एक घंटा दीजिए डेली, ज़्यादा मत दीजिए। इंग्लिश को एक घंटा दीजिए डेली, ज़्यादा मत दीजिए। सिर्फ दो घंटे इन दोनों को देना है, बाकी आप मैथ्स और रीजनिंग पे जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो सकती है वो आप लोग कर सकते हो। तो ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। अब मैं आप लोगों को मॉक टेस्ट बता देता हूँ कि कौन सा आप लोगों को लेना है, और जीए का सोर्स भी एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। जीए के लिए देखिए आपको करियर क्लाउड्स ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। प्ले स्टोर पे जाके ये ऐप डाउनलोड कीजिए आप करियर क्लाउड्स, और इसमें जाके बेस्ट क्रैक करंट अफेयर 2021 का कोर्स है वो अगर आप लोग परचेज करोगे तो उसमें आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें मिलेगी। और Bankingsuccess कोड यूज़ करने पे आप लोगों को दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। Link डिस्क्रिप्शन में है, कोड भी डिस्क्रिप्शन में जाके देख लीजिए। क्योंकि इसका फ़ायदा क्या है कि अगर आप लोग कहीं और से प्रिपरेशन कर रहे हो, मान लीजिए कहीं से आप लोग जीए दिल्ली लिख रहे हो, आप लोगों को पचास पचास क्वेश्चन आप लोगों के पास हो चुके हैं, अब आप लोगों को पता नहीं कि पचास के पचास क्वेश्चन डेली के याद करने हैं या कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है कौन सा नहीं करना, तो वो सारी चीज़ें अगर आप न्यूज़पेपर से करते हो तो भी यार वहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। अब आप लोगों को नहीं पता कि bank exam के अंदर कौन से क्वेश्चन आते हैं, कौन सा bank exam टारगेट करता है क्वेश्चंस को, तो वो सारे क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलेंगे। यहाँ पे आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे, उनकी पीडीएफ्स मिलेगी, उनकी क्विज मिलेगी, तो बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे मिलने वाली है। तो इसका Link डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। इसके बाद अगर मॉक टेस्ट की बात की जाए तो देखिए मॉक टेस्ट के लिए मैं Link डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप लोगों के लिए, एसबीआई क्लरिकल स्पेशली ऊपर ऊपर Link लगा होगा, वहाँ पे जाके आप लोग ये मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करें। SBI clerical memory based paper है ये लास्ट ईयर का 2020 का जो एग्जाम हुआ था उसका मेमोरी बेस्ड पेपर आप लोगों के लिए एकदम Free Test है ये, कोई भी आप लोगों को चार्ज नहीं, एकदम Free Test है आप लोगों के लिए। ये वाला टेस्ट आप लोग एसबीआई क्लरिकल के लिए मॉडल पेपर है, सौ क्वेश्चन है, एक घंटे का टाइम है, सौ मार्क्स के हैं। ये वाला टैग टेस्ट पे जाके कीजिए आप, एकदम फ्री आप लोगों के लिए, कोई भी चार्जेस नहीं है इसके। सिर्फ आप लोगों को जो Link दे रखा है उस पर जाके रजिस्ट्रेशन करना है और इस मॉक टेस्ट को अटैम्प्ट करना है। इसके बाद एक मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए और है फ्री, वो वाला ये मॉक टेस्ट है। ये मॉक टेस्ट भी आप लोगों के लिए एकदम फ्री है। दो मॉक टेस्ट आप लोगों के लिए फ्री मिल रहे हैं एसबी क्लरिकल के। सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना है लिंक पे जाके और ये मॉक टेस्ट आप लोग दोनों अटैम्प्ट कीजिए। अगर आप लोगों को लगता है यार ये मॉक टेस्ट अटैम्प्ट करने के बाद कि यार कहीं ना कहीं एग्जाम के लेवल के क्वेश्चन है, तो आप लोग इसका फिर एनुअल जो सब्सक्रिप्शन है वो ले सकते हो और उसमें भी कोड यूज़ करके उसका भी लिंक दिया हुआ साथ में, तो आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा। पर आप लोग पहले ये फ्री वाले अटैम्प्ट कीजिए, उससे पहले आप लोग इन दोनों मॉक टेस्ट जो फ्री आपको मिल रहे हैं इनको अटैम्प्ट कीजिए जाके रजिस्ट्रेशन करके और देखिए कि यार एग्जाम का लेवल क्या है, एग्जाम में पैटर्न कैसे आते हैं। इस मेमोरी बेस से आपको सब पता चल जाएगा। और फिर ये टेस्ट लगाओगे ना तो आपको पता चल जाएगा यार मेमोरी बेस्ड और इस टेस्ट में कितने सिमिलरिटी चीज़ें मिलती है अपने को और एग्जाम लेवल या एग्जाम ओरिएंटेड है या नहीं। तो आप लोग खुद जाके चेक कीजिए यार, किसी के कहने पर मत जाइए, पर जाके ज़रूर चेक कीजिए। यहाँ पे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर मिलेंगे मॉक टेस्ट, तो अगर आप लोग परचेज करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है, जाके आप लोग चेक चेकआउट कर सकते हो। BKSU code use करने पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा और फ्री वाले जरूर आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। तो आप सभी को बेस्ट विशेष एस बी क्लरिकल का नोटिफिकेशन बहुत जल्द रिलीज होने वाला है, बहुत जल्द। और ये एग्जामिनेशन डेफिनेटली होंगे, ये नहीं कि आप नोटिफिकेशन का वेट करते रहो वेट करते रहो और जब नोटिफिकेशन आए उसके बाद आपका प्रीलिम्स हो और दस दिन बाद प्रीलिम्स के आपका रिजल्ट आए और दस दिन बाद आपका मेंस हो, तो यार ये चीज़ें ना हो जाए लास्ट ईयर वाली। तो इसके लिए आप अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए, गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ है, अभी से गोल्डन टाइम आप लोगों के पास, उसके बाद आप लोगों के पास टाइम नहीं बचेगा। ये बार बार मैं आप लोगों को रिपीट कर रहा हूँ, आप लोग नोटिफिकेशन का बोर्ड बैट मत कीजिए और अपने प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए। तो thank you दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर कीजिए।